Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. आज के इंपॉर्टेंट वीडियो है for all competitive examination. Important government scheme से रिलेटेड ये वीडियो है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट स्कीम्स को कवर करने की कोशिश करूँगी। अगर इस वीडियो में कवर ना हो पाए तो आपकी नेक्स्ट अनदर वीडियो आएगी, ठीक है, पार्ट टू। जो गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड है क्वेश्चंस वो पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। आप प्रीवियस ईयर उठा के देखिएगा, उसमें काफ़ी सारे questions related to government scheme से बने हैं, चाहे वो यूपीएससी हो, पीसीएस हो, NDA, EPFO, इसमें सारे क्वेश्चंस बने हैं, ठीक है, चाहे वो वन डे एग्जामिनेशन हो। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री मत्स्य, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। मत्स्य से आप जान ही गए होंगे किसकी बात हो रही है, फिशरीज़ की बात हो रही है। यहाँ पे भी आपको पिक में देखने को मिलेगा। ये जो लॉन्च की गई है टेन सितंबर 2020 को लॉन्च की गई। बेसिकली इसका एम क्या है इस स्कीम का कि ब्लू रेवोल्यूशन लेके आना through sustainable development of fishery sector में। फाइव ईयर का टारगेट इसमें सेटअप किया गया है। इसको अनाउंस किया गया जो हमारा बजट है, यूनियन बजट 2019-20 का, उसमें अनाउंस किया गया। बेनिफिशरीज जो रहेंगी इसमें वो रहेंगी फिश, फिशर्स, फिश फार्मर्स जो रहते हैं उनको बेनिफिट देखने को मिलेगा, फिश वर्कर्स, फिश वेंडर्स, ठीक है, एस सी एस टी जो वुमेन्स रहते जो differently abled section, differently able person है उनको भी इस स्कीम के तहत बेनिफिशियल मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है ट्राईफूड स्कीम। ट्राईफूड स्कीम क्या है, रिलेटेड टू ट्राइबल से रिलेटेड है ये स्कीम जो है, जॉइंट इनिशिएटिव है ministry of food processing industry and ministry of tribal affair and TRIFED का इनिशिएटिव है, ठीक है। ये जो रहती है इसको प्रमोट किया जाएगा इसके तहत तहत माइनर फॉरेस्ट जो प्रोड्यूस है, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते क्या हैं आइए देखते हैं इसके बारे में। माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है वो है उसमें आ जाएंगी बैम्बू मैट आ जाएंगी, हनी आ जाएगा, ठीक है, fruits, olive oil, opium, flowers, इलायची, ठीक है, जिंजर जो रहेगा, ठीक है, ये सोंगी वगैरह जो रहती है वो किस में आ जाएगी, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में आ जाएगी, ठीक है। मेजर फॉरेस्ट प्रोडक्ट में टिम्बर जैसी चीज़ें आ, आ जाएंगी, ठीक है, जिसमें फॉरेस्ट ये काटे जाते हैं टिम्बर वगैरह। यहाँ पे आपको लिस्ट देखने को मिलेगी, ठीक है। ये बैम्बो नहीं है, बैम्बो तो आता है किसमें, माइनर में आता है, ठीक है। तो जो मेजर फॉरेस्ट है उसमें रहेगा timber, teak poles, firewood, sandalwood, reed, jungle wood poles, ये सारे किस में आ जाएंगे, मेजर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में आ जाएंगे। अगर माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की बात करेंगे उसमें जो जड़ी बूटियाँ रहती हैं, आयुर्वेदिक हर्ब्स जो रहते हैं, पेड़ पौधे रहते हैं, ये भी आपको माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में देखने को मिलेगा। Spices, fibre, grass other than fodder, plants, honey, bee wax, vegetable oil, seeds, medicinal plants, ठीक है। मेडिसिनल ट्रीज जो हैं जो मेडिसिन के लिए काफ़ी उपयुक्त हैं वो भी सब किस में आएंगे, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में आएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं इसका एक सेकेंड, ठीक है। ये जो प्रोसेस रहेगा, ये जितनी भी चीज़ें हैं जंगलों में, ठीक है, इसको बेचने का काम किया जाएगा through outlet of tribes India, ताकि जो ट्राइब्स हैं हमारे इंडिया के उनको बेनिफिट हो सके, क्योंकि जो ट्राइब्स रहती हैं ना तो वो इसी चीज़ के ऊपर ज़्यादा डिपेंड रहती हैं हमारे इंडिया में। ऑल्सो प्रमोट किया जाएगा, जैसे लोकल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिलेगी फॉर ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लिए, काफ़ी मतलब इसमें योगदान रहेगा और इनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, नौकरी जॉब वगैरह देखने को मिलेगी। प्रोवाइड एंटरप्रेन्योरल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी इनको terms of raw material linkage to the unit, ठीक है। ये रॉ मटेरियल को बेचेंगे, ठीक है, सोल्ड करेंगे आगे तो इनको काफ़ी बेनिफिट होगा। प्रधानमंत्री ऑफ इंडिया, प्रधानमंत्री जो है हमारे इंडिया के, उन्होंने लॉन्च किया वन धन स्कीम इन बीजापुर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। ये सब चीज़ें किसके अंडर देखने को मिलेगी आपको, वन धन योजना के अंडर। और वन धन स्कीम जो है बीजापुर डिस्ट्रिक्ट जो है छत्तीसगढ़ की, वहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने इसको लॉन्च किया कब, 14 अप्रैल 2018 में। आई होप आपको ये बिल्कुल क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट चलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट वेवियर स्कीम। इस स्कीम को आगे समझाने से पहले आप ये समझिए कि जब लॉकडाउन लगाया गया मार्च मंथ में लास्ट ईयर, ठीक है, आरबीआई ने एक तरह से सुविधा दी लोगों को, उन लोगों को जिन्होंने बैंक से लोन लिया था किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, ठीक है। सपोज मैंने 50 लाख का क्या लिया, लोन लिया, पर मेरे, मेरे को अभी क्या है, ये लोन जो है इसको 6 मंथ के लिए 50 लाख का लोन लिया गया, बट मेरे को अभी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ पर 6 मंथ का मॉरेटोरियम का फ़ायदा दिया गया कस्टमर्स को, किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा। बट इसका मतलब ये रहेगा, ठीक है, मीन्स फर्स्ट मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट अगस्त तक यहाँ पर जो मेरा ईएमआई का पेमेंट है, जो इंटरेस्ट का पेमेंट है, वो मैं एक बार पेमेंट नहीं करूँगी, मतलब नहीं करना चाहती तो नहीं करो, कोई बात नहीं, इसमें ऐसा बोला गया। थर्टी फर्स्ट अगस्त के बाद कर देना, ऐसी सुविधा दी गई किसके द्वारा, बैंक के द्वारा। प्रॉब्लम ये थी कि जब तक आप अमाउंट पे नहीं करोगे तो इसके ऊपर भी इंटरेस्ट दिया जाएगा। मीन्स नॉर्मल ईएमआई का जो पेमेंट जाता है एवरी मंथ, जैसे फिफ्टीन थाउजेंड मेरा क्या जा रहा है, नॉर्मल ईएमआई का पेमेंट जा रहा है, जब मैंने फाइव लाख का क्या लिया, आरबीआई मतलब लोन लिया किसी भी इंस्टीट्यूशन से, बैंकिंग इंस्टीट्यूशन से, तो इस फिफ्टीन थाउजेंड की आप सिक्स मंथ तक पेमेंट नहीं कर रहे हो तो इस फिफ्टीन थाउजेंड के ऊपर भी इंटरेस्ट लगाया जाएगा, यानी कि इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट लगाया जाएगा। तो इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था और ये सॉल्व भी हो चुका है और गवर्नमेंट खुद से अपनी तरफ से ये जो डिफरेंस अमाउंट है इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट का, वो पेमेंट करने वाली है, ठीक है। इस स्कीम के तहत, कंपाउंड इंटरेस्ट वेवियर स्कीम के तहत, ठीक है। तो इस, इसके अंडर क्या है, गवर्नमेंट ग्रांट एलिजिबल बोरोवर्स को एक्स्ट्रा ग्रांट या पेमेंट देगी difference between compound interest and simple interest जो देखने को मिलता है for six month moratorium period. ये पहले मैंने आपको समझाया। स्कीम जो है वो एप्लीकेबल रहेगी किसके लिए, लोन जो लेते हैं बाय एम एस एम ई यानी कि micro small and medium enterprises, और साथ ही साथ लोन जो रहेगा रिटेल कस्टमर जैसे एजुकेशन के लिए लिया है, housing, consumer, durable automobiles provide करवाया जाएगा ये बोरोवर्स को। Aggregate outstanding loan two crore और less from all such loans. यहाँ पे आप देख सकते हैं फेस्टिव रिस्पाइट बैंक जो है वो क्रेडिट करेगा कंपाउंड इंटरेस्ट लोन अप जो होगा two crore between first March first March to thirty first August तक जो बोरोवर्स रहेंगे बाय नवंबर फाइव। ये लास्ट ईयर का है, ठीक है, जब लॉकडाउन लगा था उसी के ही बीच में ये स्कीम लाई गई थी आरबीआई के द्वारा। लोन जो कवर किया जाएगा होम, एजुकेशन, कंज्यूमर, ये मैंने आपको पहले ही यहाँ पे बता दिया, ठीक है। कंडीशन जो रहेगी आउटस्टैंडिंग लोन एक्सीड किया एक्सीड किया जाएगा not exceed to two crore. Eligible borrowers यहाँ पे आप इसको पढ़ सकते हैं। गवर्नमेंट जो है वो साथ ही साथ गवर्नमेंट एम्ब्रेस करेगी जो बैंक जो है और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल जो कंपनीज हैं after they credit loan account and submit claims. Next है एक्सलरेट विज्ञान स्कीम। ये जो स्कीम है रिलेटेड टू साइंस है, ठीक है, विज्ञान स्कीम है। ये सिंगल प्लेटफॉर्म है फॉर रिसर्च जो रहते हैं, रिसर्च डेवलपमेंट जो देखने को मिलती है, research internship and capacity building programme है ये। वर्कशॉप क्रिएट की जाएगी across the country. New scheme जो है ये लॉन्च की गई जिसको बोला गया एक्सलरेट विज्ञान यानी कि एवी। लॉन्च किया गया किसके द्वारा? By science and engineering research board के द्वारा। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ये रहेगा, इंटर मिनिस्ट्रियल स्कीम है ये, पहले तो ये बात क्लियर होनी चाहिए। दूसरा ये कि एनकरेज किया जाएगा हाई एंड साइंटिफिक रिसर्च को और प्रिपेयर करना साइंटिफिक मैन पावर को, ताकि रिसर्च रिसर्च और डेवलपमेंट की फील्ड में बच्चे जो हैं वो निकल के आएँ आगे, ठीक है, उनको नॉलेज मिल सके, रिसर्च कैरियर उनका अच्छा रहे, ठीक है, नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी देखने को मिलेगी इस स्कीम के तहत। Science and engineering research board जो है वो स्टैचुटरी बोर्ड है यानी कि लॉ के द्वारा क्रिएट की गई है पार्लियामेंट में, और किसके अंडर आती है? Department of science and technology के अंडर आती है, जो ministry of science and technology ministry इसकी है। इस्टेब्लिश इसको किया गया एक्ट के द्वारा पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में 2009 में। Atal innovation mission, Atal new India challenge. Atal innovation mission क्या है? ये फ्लैगशिप इनिशिएटिव है जो प्रमोट करेगा जो कल्चर ऑफ इनोवेशन है, एंटरप्रेन्योरशिप In the country. Atal innovation mission ये पार्टनरशिप रहेगा, अलग अलग मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व है, यानी कि रेलवे बोर्ड है, ministry of drinking sanitation, ministry of agriculture and farmer welfare, ministry of road and transport and highways, ministry of housing and urban affair, इनके द्वारा लॉन्च किया गया अटल न्यू इंडिया चैलेंज भी, ठीक है। जितनी भी मिनिस्ट्रीज मैंने ये बताई हैं आपको, प्लीज़ सारे मिनिस्टर्स के नाम लिखिए, लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। 17 प्री आइडेंटिफाई फोकस एरिया इसमें देखने को मिलेगा अटल इनोवेशन मिशन में। जो national institution for transforming India यानी कि नीति आयोग है, उसके द्वारा लॉन्च किया गया अटल न्यू इंडिया चैलेंज, जो किसके अंडर था? Atal innovation mission. Atal new India challenge, ठीक है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया? नीति आयोग के द्वारा। एम क्या है कि न्यू जो इनोवेशंस रहेंगी उसको बिल्डअप करना, फोकस जो रहेगा, जो प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है उसको कैसे सॉल्व किया जाए कोर एरियाज में, डायरेक्टली जो इम्पैक्ट पड़ता है लोगों की लाइफ के ऊपर, ठीक है, और जनरेट करेगा ये क्या? एम्प्लॉयमेंट। इसके अंडर 17 प्री आइडेंटिफाई फोकस एरिया रखे गए हैं जो ग्रांट करेंगे अप टू 1 करोड़ रुपीस इसमें ग्रांट किए गए हैं। चैलेंज जो है वो openly all the startup companies इसमें क्या कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं, जो न्यूली न्यूली जिन्होंने कंपनी स्टार्ट किया, जो स्टार्टअप्स हैं, किसके अंडर? कंपनी एक्ट 1956 और कंपनी एक्ट 2013 के अंडर। नेक्स्ट है self employment scheme for rehabilitation of manual scavengings, ठीक है, स्कवेंजर्स यानी कि जो जैसे ही आप पिक में देख सकते हैं गटर, गटर की सफाई कर रहे हैं ये, ठीक है। इसके चलते क्या होता है कि कई लोगों की जान तक चली जाती है, ठीक है, का, काफ़ी हार्मफुल केमिकल्स भी होते हैं इसमें, ठीक है। तो इसके तहत क्या है, इनको रिहेबिलेशन करने के लिए स्कीम को लाया गया है ताकि जान मान की हानि ना हो, ठीक है। मजबूरी के कारण इनको ये सब करना पड़ता है, वही पेट अपने अपना पेट पालने के लिए, ठीक है, रोज़ी रोटी के लिए ये सब इनको देखने को मिलता है। कैसे कंडीशन है, मतलब कोई नॉर्मल पर्सन होगा तो बिल्कुल नहीं जाना चाहेगा, ठीक है। ऐसी मजबूरी है इनको कि ये सब गटर वगैरह साफ़ करने के लिए इनको भेजा जाता है। बट यूएसए में अगर देखा जाए इस चीज़ के लिए स्पेशली मशीन्स हैं, ठीक है, हमारी कंट्री में भी है बट उसको यूज़ नहीं किया जा रहा, क्यों? ये भी एक रीज़न है क्यों ऐसा देखने को मिलता है सोसाइटी में। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम जो है रिहेबिलेशन ऑफ मैनुअल स्कैवेंजिंग है, सक्सेसर स्कीम है ये national scheme for liberation and rehabilitation of scavenging and their dependent, introduce इसको किया गया 2007 में। ऑब्जेक्टिव जो है इसका कि मैनुअल स्कैवेंजर्स हैं जो उनको रिहेबिलेट किया जा सके। डिपेंडेंट्स जो अल्टरनेटिव ऑक्यूपेशंस हैं time bounded time bound manner में, प्रोहिबिशन यानी कि मनाही करता है एम्प्लॉयमेंट जो है मैनुअल स्कैवेंजर की रिहेबिलेशन एक्ट 2013 के तहत। ये इफेक्ट में आया 6 दिसंबर 2013 में। अचीव करेगा जो ऑब्जेक्टिव रहेगी एलिमिनेट करना इन सैनिटरीज जो लैट्रिन्स रहती हैं, प्रोहिबिशन मनाही करना एम्प्लॉयमेंट का मैनुअल स्कैवेंजर्स एक्सेट्रा।
ये जो एक्ट है ये बताता है नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारी मोनीटर करता है कि ऐसे कैसे चीज़ें इंप्लीमेंट हो रही हैं। इस प्रोविज़न के अंडर जो है नो पर्सन लोकल अथॉरिटी और एजेंसी अंगेज करेगी, एम्प्लॉय करेगी पीपल्स को ऐसे हजार्डस क्लीनिंग के लिए, सीवर्स के लिए, सेप्टिक टैंक्स के लिए, ठीक है। ऐसे प्रोविजंस इसमें रखे गए हैं। अगर कोई इस चीज़ का वायलेशन करता है, मतलब इसका हनन करता है, तो पनिशेबल है वो पर्सन, टू इयर्स के लिए उसको जेल हो सकती है और साथ ही साथ में फ़ाइन। राइट टू लिव, यानी कि राइट टू लिव हमारे आर्टिकल में भी है, कौन से आर्टिकल में, फंडामेंटल राइट के आर्टिकल ट्वेंटी वन में। फंडामेंटल राइट जो है पार्ट थर्ड में है, ट्वेल्व टू थर्टी फाइव हमारे फंडामेंटल आर्टिक राइट्स में आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। जो आर्टिकल फोर्टी सिक्स है ये डीपीएसपी से रिलेटेड है, यानी कि directive principle of state policy. State shall protect, state क्या करेगा, वीकर सेक्शन को क्या प्रोटेक्ट करेगा, पर्टिकुलरली जो रहेंगे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स। सोशल इनजस्टिस जो देखने को मिलता है उसको चीज़ों को चेंज किया जाएगा इसके तहत, all form of exploitation. Next है, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैप में कि सबसे ज़्यादा मैनुअल स्कैवेंजिंग से जो लोगों की डेथ हुई है वो गुजरात में हुई है, वन सिक्सटी टू। यहाँ पे तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, गुजरात सेकंड नंबर पे है, तमिलनाडु में टू थर्टी फोर, त्रिपुरा में टू, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तमिलनाडु ने रिकॉर्ड रिकॉर्डेड है highest number of severe death देखने को मिली, उसके बाद गुजरात, ठीक है, टू थाउजेंड नाइनटीन में यहाँ पे मैप मैप में आप देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हथकरघा सम समधरन संवधरन साहित्य सॉरी हथकरघा संधारण सहायता योजना। मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा इंट्रोड्यूस की गई न्यू टेक्नोलॉजी ताकि अपग्रेडे अपग्रेडेशन कर सके स्कीम का, हथकरघा संधारण साहित्य योजना को। ये स्कीम जो है स्कीम जो है इंट्रोड्यूस किया गया, इसको अपग्रेड अपग्रेडेशन देखने को मिला नेशनल हैंडलूम डेवलपमेंट प्रोग्राम का, comprehensive handloom cluster development scheme का 2015-16 में। एम जो है इसका कि जो हैंडलूम चीज़ें रहती हैं, हाथ से जो बुनाई कढ़ाई रहती है, उसको क्या करना, मार्केट लेवल पे, नेशनल लेवल पे उसको प्रमोट करना, हैंडलूम वीवर्स को इम्प्रूव करनी, जो फैब्रिक जो कपड़े की क्वालिटी है उसकी प्रोडक्टिविटी उसको कैसे इम्प्रूव किया जा सके ताकि फ़ाइन जो हैं वो चीज़ें बन सकें। इस स्कीम के अंडर क्या है, गवर्नमेंट बेयर करेगा, गवर्नमेंट जो है यूनियन गवर्नमेंट वो बेयर करेगी ninety percent of the cost of looms and accessories. Next है कपिला कलाम प्रोग्राम। कपिला कलाम प्रोग्राम जो है ये किसके नाम के बाद रखा गया है, जो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे एपीजे अब्दुल कलाम जी के नाम पे इस प्रोग्राम का नाम रखा गया है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर के द्वारा इसको लॉन्च किया गया कपिला कलाम प्रोग्राम को। Eighty ninth birth anniversary celebrate की उस टाइम।
फॉर्मर प्रेसिडेंट जो है हमारे और scientist doctor A P J Abdul Kalam ji थे, जिनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी बुलाया जाता है, ठीक है। कलाम प्रोग्राम जो है इसमें क्या रहेगा, intellectual property literacy and awareness. Intellectual यानी कि जो आईपी रहती है चीज़ें, आईपी एड्रेस भी आपको देखने को मिलता है, वो तो कंप्यूटर में होगा। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है ये थोड़ा अलग है, ठीक है। इसमें जो पेटेंट रहता है ना, इंटेलेक्चुअल जैसे डिस्कव जो इन्वेंशन की गई किसी भी मेडिसिन की, कुछ नई नई डिस्कवरीज की गई, ठीक है, रिसर्च के द्वारा नई चीज़ निकल के आई, ठीक है, उसके लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भी देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे Wipro world intellectual property organisation है, उनके द्वारा ये सब चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाती हैं। प्रोग्राम जो है वो वर्चुअली लॉन्च किया गया था 15 अक्टूबर 2020 में यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर के द्वारा जो है रमेश पोखरियाल निशंक। स्प्रेड किया गया इसके द्वारा कि जो अवेयरनेस फैलाएगी लोगों में कि इंपॉर्टेंस क्या है पेटेंट जो मिलता है और इन्वेंशन जो है उससे रिलेटेड। प्रोग्राम जो है फैसिलिटेट रहेगा कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूशन में, इनकरेज करेगा स्टूडेंट्स को कि वो कैसे वो पेटेंट को पा सकें, ठीक है, रिसर्च की फील्ड में जाके। मिनिस्ट्री जो रहेगी वो सेलिब्रेट किया उन्होंने 15 अक्टूबर टू twenty third, twenty third October तक ये वीक सेलिब्रेट किया गया। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लिटरेसी वीक को सेलिब्रेट किया कब, 15 अक्टूबर टू 23 अक्टूबर तक। ये जो इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल है एनुअल रिपोर्ट इस प्रेजेंट की, लॉन्च किया साथ ही साथ Kapila Kalam campaign. Institute institution innovation council जो है इसको इस्टेब्लिश किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा 2018 में। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है वो पहले कौन सी मिनिस्ट्री थी, मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी यानी कि ministry of human resources and development. जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई 2020 की, उसमें इस मिनिस्ट्री को चेंज किया गया, जो नाम रखा गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। अगर इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल की बात करें, इसको इस्टेब्लिश किया गया in about 1700 higher educational institution इसमें इस्टेब्लिश किए जाएंगे। इसी के साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट रहेगा 5000 हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का under institution innovation council. Next है सफू-, स्फूर्ति स्कीम। स्फूर्ति की फुल फॉर्म क्या है, scheme for of fund for regeneration of tradition industries. आपसे फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, ठीक है। इनिशिएटिव है ministry of micro small and medium enterprises जो मिनिस्ट्री है, ठीक है। प्रमोट जो करेंगे क्लस्टर डेवलपमेंट्स जो रहेंगे, क्लस्टर यानी कि जो छोटे-छोटे चीज़ें रहती हैं ना, छोटी-छोटी जो, अ, ग्राउंड लेवल पे इंडस्ट्रीज़ रहती हैं, जैसे कपड़ा सीलने वाली जो रहती है इंडस्ट्रीज़, वो क्लस्टर रहेंगे, उसको कैसे डेवलपमेंट किया जाए जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज हैं, यानी कि छोटे-छोटे जो लघु उद्योग हैं। Khadi and village industries commission जो है ये नोडल एजेंसी है इसको प्रमोट करने के लिए, ठीक है, फॉर खादी।
मिनिस्ट्री जो रहेगी micro small and medium enterprises, ये सपोर्ट करेगी इंटरवेंशन जो रहेगा infrastructure through common facility centres देखने को मिलेंगे अलग अलग एरिया में, ताकि न्यू मशीनरी जो है डिज़ाइन इंटरवेंशन देखने को मिले, न्यू न्यू डेवलपमेंट देखने को मिले, ताकि उसकी जो पैकेजिंग है उन चीज़ों की उसको इम्प्रूव किया जा सके और मार्केट में इसको कैसे हम प्रोड्यूस करें, मार्केट में कैसे हम इसको लेके आएँ ताकि एम्प्लॉयमेंट भी इससे जनरेट हो और लोगों की है जो लिवलीहुड वो भी सही रहे। नेक्स्ट है स्फूर्ति क्लस्टर जो है वो टू टाइप्स के इसको डिवाइड किया है। रेगुलर क्लस्टर में रहें रहेंगे 500 आर्ट आर्टिस्ट जो देखने को मिलेंगे। गवर्नमेंट इसकी सहायता करेगी अप टू 2.5 करोड़ इसमें इनिशिएटिव रहेगा गवर्नमेंट का। मेजर जो क्लस्टर हैं मोर देन 500 आर्टिस्ट देखने को मिलेंगे और जो सहायता प्रोवाइड करवाई जाएगी 5 करोड़। फोकस जो, जो दिया जाएगा स्ट्रेंथ करने के लिए cluster governance system, active participation रहेगा स्टेक होल्डर्स का और इमर्जिंग चैलेंजेस देखने को मिलेंगे, अपॉर्चुनिटीज़ लोगों को दी जाएगी जो काफ़ी रिस्पॉन्सिबल चीज़ें रहेंगी। नेक्स्ट है मिशन कर्मयोगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर यूपीएससी के बारे में बात करें तो, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में पूछे जाने के काफ़ी चांसेस हैं मिशन कर्मयोगी से रिलेटेड। सिविल सर्विस जो है, ठीक है, सिविल सर्विसेज क्षमता निर्माण के लिए एक नई राष्ट्रीय संरचना है ये, ठीक है। अगर एम की बात करें तो इंडियन सिविल सर्वेंट को रचनात्मक यानी कि कैपेसिटी बिल्डिंग इंडिविजुअल इंस्टीट्यूशन जो रहेगा, ठीक है, इसमें क्या रहेगा, जैसे ट्रेनिंग जो रहती है सिलेक्शन के बाद जो मसूरी में ट्रेनिंग रहती है वहाँ पे इसका ट्रेनिंग का सिस्टम क्या करना, चेंज करना, ठीक है, ताकि सही तरह तरीके से डेवलपमेंट हो सके और डिजिटली प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाया जाए जाएगा इसके तहत सिविल सर्वेंट को। सिलेक्शन के बाद होने वाली ट्रेनिंग सिस्टम को अपग्रेड करना है और सिविल सर्वेंट को अवसर प्रदान करना ताकि वह अपने प्रदर्शन के सुधार प्रदर्शन में सुधार ला सके। इस प्रोग्राम की डिलीवरी के लिए इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट जो है, इस प्रोग्राम की डिलीवरी के लिए इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग यानी कि आई गॉट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म भी स्थापित किया जाएगा। ये प्लेटफॉर्म अधिकारियों की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए व्यापक और अत्याधुनिक संरचना उपलब्ध करवाएगा। इस प्लेटफॉर्म पर curated digital e learning material available होगा, ठीक है। होली स्पेशल पर्पस व्हीकल होंगे, ऑपरेट किया जाएगा ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म। कोऑर्डिनेट जो रहेगा वो किसके द्वारा हेड किया जाएगा, कैबिनेट सेक्रेटरी के द्वारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं policy framework, institutional framework, competency framework, digital learning framework जो मैंने आपको बताया अभी, I got Karmayogi, electronic human resource management system है, मॉनिटर किया जाएगा, इवेल्युएट किया जाएगा फ्रेमवर्क को। नेक्स्ट है deep ocean mission. Deep ocean mission की अगर बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
डीप ओशियन मिशन में क्या रहेगा, जो हमारा सी है, ठीक है, उसके कोर में जाके क्या की जाएगी, स्टडी की जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे ये मशीन है, यहाँ पे इसी के द्वारा क्या किया जाएगा, रिसर्च की जाएगी इससे रिलेटेड डीप ओशियन मिशन के तहत। जो इसरो का इनिशिएटिव है, इसरो भी इसमें क्या है, इनिशिएट, इनिशिएट करेगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है, लॉन्च किया गया है डीप ओशियन मिशन। एम जो है इसका कि मैरीन जो डाइवर्सिटी है, मैरीन जो डाइवर्सिटी यानी कि काफ़ी सारे पौधे भी पाए जाते हैं, अलग-अलग स्पीसीज़ पाई जाती हैं प्लांट्स की और एनिमल्स की काफ़ी सारी स्पीसीज़ पाई जाती हैं हमारी कंट्री में। अगर मैरीन डाइवर्सिटी की बात करें तो एम्बिशियस प्रोजेक्ट है ये जो मैनेज किया जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के द्वारा। कंडक्ट करवाएगा ये एक्सप्लोरेशन जो अंडर वाटर चीज़ें रहती हैं, similar lines ISRO does for the space. जैसे इसरो क्या करते हैं, स्पेस पे क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं चीज़ों को, वैसे ही डीप ओशन मिशन यानी कि ओशन में भी ऐसे रिसर्च किया जाएगा। फोकस जो दिया गया, जो स्टडी रहेगी डीप वाटर बॉडीज़ की हमारी कंट्री में, जो अनडिस्कवर मिनरल्स हैं, जो अभी तक डिस्कवर नहीं की गई चीज़ें, उनको डिस्कवर करने की कोशिश की जाएगी। मिनरल स्टोन्स जो लिविंग और नॉन लिविंग एंटिटीज़ हैं उनको, इसमें मैन फोर्स और रोबोटिक मशीन्स भी इंक्लूडेड रहेंगी, उनको यूज़ किया जाएगा इस मिशन के लिए। टास्क जो है डीप सी माइनिंग का, एनर्जी एक्सप्लोरेशन सर्वे किया जाएगा, ऑब्जेक्ट जो पाए जाएँगे उसके ऊपर इसका सर्वे किया जाएगा। ऑफ शोर डेसिलिनेशन रेगुलरली देखने को मिलेंगी। टू की प्रोजेक्ट है जो इंक्लूडेड हैं डीप ओशन मिशन में। फर्स्ट है desalination plant, submersible vehicle, 600 metre depth पे ये चीज़ें जाएंगी। ये क्या है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सेंट्रल स्पॉन्सर नहीं है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम का मतलब है कि फुली जो यूनियन सेंटर गवर्नमेंट है वही इसमें चीज़ों को देखेगी, ठीक है। सेंटर स्पॉन्सर की अगर बात करें, सेंटर और स्टेट उसमें दोनों मिलके काम करेंगे। नेक्स्ट है रूफ टॉप सोलर स्कीम। ये ministry of new and renewable energy के द्वारा रिलीज़ की गई है। Roof top, roof top solar scheme generate करेगी ये सोलर पावर है, उसको कैसे सोलर पैनल्स को कैसे इंस्टॉल करना है, हाउसेस के ऊपर जो छतों पर रूफ लगाए जाएंगे, रूफ टॉप। मिनिस्ट्री जो है न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो इम्प्लीमेंट करेगी ग्रिड कनेक्शन। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ये छतों पर, जैसे छत जो रहती है उसके ऊपर ये रूफ टॉप लगाया जाएगा, ठीक है, ग्रिड कनेक्शन देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो एम है इसका क्या है, cumulative capacity four thou-, forty thousand megawatt की कैपेसिटी है उसको जनरेट करना है 2022 तक। ग्रिड कनेक्शन जो रूफ टॉप है वो स-, और स्मॉल सोलर फोटोवोल्टिक सिस्टम जो है ये डीसी डायरेक्ट करंट पावर को जनरेट करेगा फ्रॉम the स्मॉल सोलर फोटोवोल्टिक पैनल और कन्वर्ट करेगा एसी पावर में, ठीक है, ऑल्टरनेटिव करंट में। यूज़ करेगा ये पावर जो कंडीशनिंग रहती है यूनिट। स्कीम जो है ये इम्प्लीमेंट की की गई है स्टेट में बाय डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो रहती है, डिस्कॉम जिसको हम बोलते हैं, पावर को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करती हैं ये स्टेट में, इसके द्वारा ये क्या है, स्कीम को इम्प्लीमेंट किया गया, ठीक है। यहाँ पे आप एक देख सकते हैं कैसे रूफ टॉप रूफ टॉप पे ये सोलर सोलर जो पैनल है इनको सेटअप किया जाएगा। नेक्स्ट है पोषण अभियान नेशनल न्यूट्रिशन मिशन। पोषण अभियान जो है इसको नेशनल न्यूट्रिशन मिशन के नाम से भी जाना जाता है, जिसको 2018 में लॉन्च किया गया। टैकल करने के लिए जो कुपोषण के शिकार जो बच्चे रहते हैं, ठीक है, वुमेन्स रहती हैं, उसको कैसे टैकल किया जा सके इस प्रॉब्लम को हमारे इंडिया में, इसी का यही एम है इस मिशन का। ऑब्जेक्टिव है कि जो रिड्यूस रहता है level under nutrition, also enhance करना न्यूट्रिशन स्टेटस चिल्ड्रन में हमारी कंट्री में। मल्टी मिनिस्ट्रियल इनिशिएटिव है ये एम रिमूव करना माल न्यूट्रिशन कुपोषण को बाय 2022 तक। पोषण अभियान जो है वो इंडिया की फ्लैगशिप स्कीम है, इम्प्रूव करना न्यूट्रिशन आउटकम जो एडोलेसेंट में देखने को मिलते हैं, चिल्ड्रन, प्रेग्नेंट वुमेन में, लैक्टिंग मदर्स में, ठीक है। लैक्टिंग मदर्स जो दूध पिलाती हैं बच्चों को, ठीक है, बच्चे के बर्थ के बाद। पोषण जो है, पोषण की फुल फॉर्म क्या है, prime minister's overarching scheme for holistic nutrition, ये याद रखिएगा पोषण की फुल फॉर्म को। प्रोग्राम जो है स्पेसिफिक टारगेट है रिड्यूस करना स्टनिंग, एनीमिया, अंडर न्यूट्रिशन। यहाँ पे आप देखिए different type of under nutritions देखने को मिलेंगे। ये नॉर्मल बच्चा रहेगा, ठीक है। वेस्टिंग की अगर बात करें तो वेस्टिंग में रहेगा वेट कम है और हाइट के हिसाब से, ठीक है। Stunting low weight for age, मतलब एज सही है, ठीक है, बट हाइट उसकी बच्चे की कम रह गई है। अंडर वेट यानी कि वेट कम है एज के हिसाब से। ये सारी क्या है, different type of under nutrition है। अकॉर्डिंग टू अगर देखें mission 25 by 2020 national nutrition mission का जो एम रहा 2020 के तहत अचीव करना कि जो कम किया जा सके, जो स्टनिंग जो चीज़ें रहती है, स्टनिंग आप देख सकते हैं ना, low height for age. Stunting का जो है अंडर न्यूट्रिशन टाइप इसको रिड्यूस करने की बात की गई 2020 में, ठीक है। कब तक, कितनी, 38.4% टू 25% बाय 2022 तक। इनिशिएटिव जो रहा स्टेट्स का और यूनियन टेरिटरीज़ का, मीटिंग्स में टारगेट सेट किए गए, आंगनवाड़ी सेंटर्स इसमें फंक्शन करेंगे, ठीक है। हमारे जो आंगनवाड़ी सेंटर्स रहते हैं लोकल लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे। अदर जो स्कीम्स हैं इससे रिलेटेड प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, जननी सुरक्षा योजना, scheme for adolescent girls, Swachh Bharat Abhiyan, PDS, national health mission, ये सारी किसके अंडर आएंगी, ठीक है, इससे रिलेटेड ही स्कीम है, इसके अंडर नहीं आएंगी, ठीक है।
इम्प्लीमेंट जो एजेंसी है यानी कि मिनिस्ट्री कौन सी इन्वॉल्व है, ministry of women and child development. National nutrition mission की अगर बात करें तो एम जो है कि रिड्यूस करना stunting two percent annually, reduce करना under nutrition two percent, reduce anaemia जो खून की कमी हो जाती है उसको कम करना थ्री परसेंट एनुअली, रिड्यूस करना low birth weight two percent annually. ये थी आपकी इंपॉर्टेंट स्कीम्स। और भी जो इंपॉर्टेंट स्कीम्स है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी, ठीक है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आई होप आपको ये सारी स्कीम समझ में आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो सही लगी हो तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। अब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मैं प्रोवाइड करवा दूँगी। Thank you for watching my video. जय हिंद।